श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, 26 फरवरी शनिवार को विजया एकादशी है। फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को विजया एकादशी के नाम से जाना जाता है। शास्त्रों में सभी एकादशी व्रत को भगवान विष्णु को समर्पित बताया गया है और इसे श्रेष्ठ व्रतों में से एक माना जाता है। हालांकि एकादशी व्रत के नियम काफ़ी कठिन होते हैं। ये दशमी की शाम से ही लागू हो जाते हैं और द्वादशी तक चलते हैं। एकादशी के सभी व्रतों का अलग-अलग महत्व बताया गया है। विजया एकादशी का व्रत शत्रुओं पर विजय दिलाने वाला होता है। माना जाता है कि स्वयं प्रभु श्री राम ने रावण से युद्ध करने से पहले विजया एकादशी का व्रत रखा था। इसके बाद लंकापति रावण का वध किया था। इस बार विजया एकादशी 26 फरवरी को पड़ रही है। अगर आप इस व्रत को नहीं रख सकते हैं तो इस दिन कुछ विशेष उपाय कर सकते हैं। इन उपायों से आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है या किसी कार्य को आप पूर्ण करना चाहते हैं तो इस दिन आप यह उपाय अवश्य ही करें। अगर आप किसी विशेष कामना की पूर्ति करना चाहते हैं तो एकादशी के दिन सुबह स्नान आदि से निर्वृत्त होकर सूर्य भगवान को गंगा जल अर्पित करें। इसके बाद प्रभु श्री राम तथा उनके परिवार का पूजन करें। उनके समक्ष 11 केले, लड्डू, लाल फूल आप अवश्य चढ़ाएं। 11 चंदन अगरबत्ती और 11 दीपक जलाएं। 11 बादाम चढ़ाएं और 11 ही आप काजू चढ़ाएं। आप कुछ भी चढ़ा सकते हैं। इसके बाद ओम सिया पते रा, ओम सिया पते राम रामाय नमः मंत्र का जाप करें। एक बार मैं फिर से दोहरा रही हूँ इस मंत्र को, ओम सिया पते राम रामाय नमः मंत्र का आपको 11 बार ही जाप करना है। क्योंकि यह एकादशी है इसलिए इसमें 11 चीज़ें ही समर्पित होती हैं और मंत्र का उच्चारण भी 11 बार ही होता है। यह छोटा सा उपाय आपकी कोई भी विशेष कामना है या किसी कार्य को आप सिद्ध करना चाहते हैं उसके लिए यह छोटा सा उपाय आपको अवश्य ही करना चाहिए। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो, मेरे चैनल अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को तुरंत ही आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव।